Hello children, welcome to ASA Education. आज हम करेंगे RBSE की पाँचवें क्लास की हिंदी की किताब का छठा चैप्टर स्वस्थ तन सुखी जीवन। तो इस चैप्टर में बताया गया है अगर हमारा तन स्वस्थ होता है तो हमारा जीवन सुखी होता है। अगर हमारा शरीर स्वस्थ है तो हमारा जीवन सुखी होगा। कैसे होगा, आइए देखते हैं इस चैप्टर में क्या बताया गया है। तो शाम हो गई थी, शाम का टाइम था और जो दादाजी थे वो चौक में मुड्डे पर बैठे हुए थे, बच्चों को आवाज़ लगा रहे थे। लेकिन जो बच्चे थे वो मोबाइल पर कोई गेम खेल रहे थे। तो जो उनकी मम्मी होती है जिनका नाम है सुषमा, वो आकर उनसे कहती हैं, बीच में जाकर उनसे कहती हैं, वो गेम खेल रहे थे तो बीच में जाकर उनको बोलती हैं कि तुमको इस गेम से क्या मिल जाएगा, तुम पूरे दिन खेलते रहते हो तो तुमको इससे क्या मिलेगा, ऐसा करो दादाजी के पास बैठो तो दो बात काम की सीखोगे, तुम दादाजी के पास बैठोगे तो वो कोई ना कोई तुमको काम की बात बताएंगे। तोशी, बिट्टू, हनी तीनों चलो बाहर। तो वो कहती हैं कि तीनों बाहर चलो, तोशी, बिट्टू और हनी से कहती हैं। हाँ मम्मी आप सही कह रही हैं, दादाजी की हर बात पते की है। तो जो बच्चे हैं वो कहते हैं हाँ मम्मी आप सही कह रही हैं, दादाजी कोई भी बात कहते हैं वो काम की होती है। कल भी तो कहानियों में कितनी अच्छी बातें बताई थी, समझाई थी, तोशी ने कहा। और फिर उसके साथ तीनों बच्चे दादाजी के पास आकर बैठ गए। फिर क्या होता है, जो तोशी होती है वो कहती है कि कल तो दादाजी ने कहानियाँ जो सुनाई थी उसमें कितनी अच्छी बातें बताई थी, कल भी तो जो कहानियाँ दादाजी ने सुनाई थी उसमें बहुत अच्छी अच्छी बातें बताई थी। फिर क्या होता है, तीनों बच्चे दादाजी के पास आकर बैठ जाते हैं। और जो किराएदार के बच्चे होते हैं जिनका नाम है खुशी और अनु, वो भी वहाँ पर आकर बैठ जाते हैं। लेकिन उनके हाथ साफ नहीं थे, जो पैर थे वो भी गंदे थे। तो दादाजी को ये अच्छा नहीं लगता क्योंकि दादाजी बहुत सफाई पसंद थे। तो उनको देखते हैं जब दादाजी इतने गंदे हाथ पैर लेके आ गए तो उनकी जो भौएँ होती हैं ऐनक के फेरे से, मतलब जो उन्होंने चश्मा लगाया हुआ था उससे बाहर तक तन जाती हैं। उन्हें बहुत गंदा लगता है उनको इस तरह से गंदा देखकर। तो दादाजी कहते हैं कि बुरी बात है गंदगी, अच्छी बात है सफाई। गंदगी बीमारी लाती है, सफाई हमें बचाती है। तो दादाजी क्या कहते हैं कि जो गंदगी है वो बुरी बात है, हमें गंदे नहीं रहना चाहिए, हमें सफाई रखनी चाहिए, क्योंकि गंदे रहने से बीमारियां आती हैं, हम बीमार हो जाते हैं और सफाई क्या होती है, हमें बीमारियों से बचाती है। तो बच्चों ने खुशी और अनु की तरफ देखा तो खुशी और अनु कौन है, किराएदार के बच्चे हैं। तो जो खुशी और अनु होते हैं वो जाकर हाथ पांव धो लेते हैं, आकर बैठ जाते हैं।
फिर दादाजी उनको शाबाशी देते हैं और कहते हैं, साफ सफाई रखो भाई, अच्छी तबीयत हो उसके लिए साफ स्वच्छ रहना और वातावरण को भी साफ सुथरा रखना आवश्यक है, ज़रूरी है। तो वो क्या कहते हैं, दादाजी उनको शाबाशी देते हैं, उनको समझाते हैं कि हाँ साफ सफाई रखनी चाहिए, क्योंकि साफ सफाई रखने से तबीयत अच्छी रहती है, हमारा मन प्रसन्न रहता है। हमें अपने वातावरण को मतलब आसपास की जो जगह है उसको भी साफ सुथरा रखना चाहिए। तो वो कहते हैं तंदुरुस्त हो तो हमें सब कुछ अच्छा लगता है, हंसने हंसाने का मन करता है, रात को नींद अच्छी आती है और सुबह तरोताज़ा उठते हैं, हर काम फटाफट करते हैं, आलस्य हमारे पास नहीं फटकता। तो वो समझाते हैं उनको, अगर हम साफ़ सफाई रखते हैं तो हमारा स्वास्थ्य अच्छा रहता है, और अगर हमारा स्वास्थ्य अच्छा रहता है तो हमारा मन प्रसन्न रहता है, और मन प्रसन्न रहता है तो हमें हंसने का मन करता है, हंसने हंसाने का मन करता है, रात को नींद भी अच्छी आती है, और नींद अच्छी आती है तो हम सुबह एकदम कैसे उठते हैं, फ्रेश उठते हैं, तरोताज़ा उठते हैं। और जब हम हमारे अंदर आलस्य नहीं होता, हमारी नींद पूरी हो जाती है तो हमारे अंदर क्या होता है, आलस्य नहीं होता, हमारे अंदर तरोताज़गी होती है, तो हम सब काम फटाफट करते हैं। तो आलस्य हमारे पास तक नहीं फटकता, मतलब हम किसी काम में आलस्य नहीं करते हैं जब हम स्वस्थ होते हैं। और स्वस्थ कब होते हैं, जब हम साफ सफाई रखते हैं। हाँ दादाजी, खाना भी अच्छा लगता है, बिट्टू बोला। तो जो बिट्टू है वो कहता है हाँ दादाजी, जब हम स्वास्थ्य हमारा जब अच्छा होता है तो हमें खाना भी अच्छा लगता है, क्योंकि अगर हमारा स्वास्थ्य अच्छा नहीं है तो हमें खाना भी अच्छा नहीं लगता। तो वो कहते हैं हाँ तुम बिल्कुल सही कहते हो, बिल्कुल सही कहा तुमने, भोजन पचता भी ठीक है और भूख भी अच्छी लगती है। तो अगर हमारा स्वास्थ्य अच्छा है तो क्या होता है, हमें भूख भी अच्छी लगती है, हमारा खाना भी पच जाता है। तो कहने का मतलब है अगर हम स्वस्थ होते हैं तो हर काम अच्छे से होता है। मगर यदि हमारी तबीयत ठीक ना हो तो कुछ भी अच्छा नहीं लगता, ना भूख लगती है, ना नींद आती है, चिड़चिड़े हो जाते हैं, उदासी घेर लेती है और उबासियाँ आती रहती हैं। और अगर हमारा स्वास्थ्य अच्छा नहीं होता, तबीयत ठीक नहीं होती तो हमें कुछ भी अच्छा नहीं लगता, हमें भूख भी नहीं लगती है। और अगर हमारा स्वास्थ्य अच्छा नहीं है, हम बीमार हैं तो हमें नींद भी नहीं आएगी, हमें गुस्सा भी आएगा, हम उदास भी रहते हैं, हमें पूरे दिन उबासियाँ आती रहती हैं, जमाइयाँ आती रहती हैं, थके थके से रहते हैं। फिर दादाजी आगे कहते हैं काम की बात यह है कि हम सबसे पहले अपने शरीर को साफ रखें। तो मैं मालूम है ना, काम करने और दौड़ भाग करने से हमारे शरीर से पसीना निकलता है, पसीने में धूल के कण मिल जाने से मैल की परत जम जाती है, इससे त्वचा के जो छिद्र होते हैं वो बंद हो जाते हैं। फिर जो दादाजी हैं वो आगे बच्चों को समझाते हैं कि हमें क्या करना चाहिए, अपने शरीर को साफ रखना चाहिए। तो वो बताते हैं कि हमारे शरीर में क्या होता है, बहुत अधिक पसीना आता है हमारे हाँ, जब हम भागते हैं, दौड़ते हैं तो शरीर से पसीना निकलता है और पसीने में क्या होता है, धूल के कण होते हैं। धूल के कण मिल जाने से हमारे शरीर पर क्या होता है, मैल की परत जम जाती है। इससे हमारे जो त्वचा में छिद्र होते हैं वो बंद हो जाते हैं। उफ दादाजी, छी छी, पसीना तो बदबू मारता है ना, हनी बोल पड़ा। तो जो हनी होता है वो कहता है कि हाँ दादाजी, जो पसीना होता है उससे क्या होता है, बहुत गंदी बदबू आती है। तो वो क्या कहता है, दादाजी छी छी, पसीना तो बदबू मारता है ना। तो वो कहता है कि हाँ दादाजी, जो पसीना है उसमें तो बहुत गंदी बदबू आती है। तो जो दादाजी है वो कहते हैं हाँ बेटे, इसलिए हमें क्या करना चाहिए, रोज़ नहाना चाहिए और हमें अपने शरीर पर मैल नहीं जमने देना चाहिए। अगर मैल जम गया है तो क्या करना चाहिए, एक मोटा कपड़ा लेना चाहिए, उससे रगड़ रगड़ कर हमें मैल को उतारना चाहिए। और हाँ, हमें सुबह उठने और शाम को सोने से पहले, मतलब जब हम सुबह उठते हैं और जब शाम को रात को सोते हैं उससे पहले हमें अपने दांत साफ़ करने चाहिए और हफ्ते में दो बार नाखून काटना चाहिए। और जब भी हम शौच के लिए जाते हैं उसके बाद हमें साबुन से हाथ अवश्य धोने चाहिए। जी दादाजी, सभी बच्चे एक साथ बोले। तो जो बच्चे बैठे हुए थे सभी एक साथ कहते हैं जी दादाजी। फिर दादाजी आगे कहते हैं शरीर के साथ साथ हमें कपड़े भी साफ पहनने चाहिए। तो हमें अपने शरीर तो साफ रखना चाहिए, इसके साथ जो हमने कपड़े पहने हुए हैं वो भी साफ होने चाहिए, क्योंकि अगर हमारे गंदे कपड़े होते हैं तो उसमें क्या होता है, कीटाणु हो सकते हैं। जहाँ तक हो हमें कभी भी जो बिना धुले कपड़े हैं वो नहीं पहनने चाहिए। तो हमें हमेशा साफ़ कपड़े ही पहनने चाहिए। हमें घर भी साफ़ सुथरा रखना चाहिए। सुषमा आकर बोली तो दादाजी ने कहा हाँ बहू। तो जो उनकी माँ है वो आकर कहती हैं कि हमें क्या करना चाहिए, घर को भी साफ़ सुथरा रखना चाहिए, घर भी साफ़ रखना चाहिए, मतलब हमें हर चीज़ साफ़ रखनी चाहिए। तो दादाजी कहते हैं हाँ बहू। वो कहते हैं इस बात पर तो तुमने अच्छी तरह अमल कर रखा है। तो वो कहते हैं कि तुमने तो इस बात पे अच्छी तरह अमल कर रखा है, मतलब तुम ये काम तो बहुत अच्छा से करती हो, क्योंकि तुम सुबह उठती हो, झाड़ू लगाती हो, जो फर्श है उसको साफ़ करती हो, दीवारों पर जो धूल जमी है वो साफ़ करती हो, दीवारों पर तुम धूल नहीं जमने देती हो। बच्चों को पता होना चाहिए कि गंदगी से कीटाणुओं के फैलने का डर रहता है। तो वो कहते हैं ये बात जो है वो बच्चों को भी पता होनी चाहिए, अगर हम गंदगी रखते हैं तो कीटाणु फैलते हैं। सफाई नहीं होने पर नालियों में कीचड़ जमा हो जाता है, वहाँ भी कीटाणु पल सकते हैं। तो अगर हम नालियों को साफ़ नहीं करते तो वहाँ भी गंदगी जमा हो जाती है, कीचड़ जमा हो जाती है, वहाँ पर कीटाणु हो सकते हैं।
दादाजी ने यह भी कहा, खुली धूप और ताज़ी शुद्ध हवा स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है। तो दादाजी समझाते हैं कि हमें धूप में भी बैठना चाहिए और ताज़ी शुद्ध हवा लेनी चाहिए, क्योंकि ये दोनों चीज़ें ही क्या होती हैं, हमारे स्वास्थ्य के लिए ज़रूरी होती है, आवश्यक होती हैं, क्योंकि धूप से हमें विटामिन डी मिलता है, जो हमारे शरीर के लिए बहुत आवश्यक होता है। हम जो पानी पीते हैं वो शुद्ध हो, तो हमें गंदा पानी नहीं पीना चाहिए, पानी को छान कर पीना चाहिए। पानी ऐसे कुएँ का हो जिसकी रोज़ाना सफाई होती हो। अगर हम कुएँ का पानी पीते हैं तो हमें ऐसा पानी पीना चाहिए कुएँ का, कुएँ में जो रोज़ साफ़ होता हो, तो हमें ऐसे कुएँ का पानी पीना चाहिए जिसकी रोज़ाना सफाई होती हो। तो तोशी है वो कहती है कि हमें गुरुजी ने यह भी बताया था कि गंदा पानी पीने से हम बीमार पड़ जाते हैं। तो तोशी क्या कहती है कि जो हमारे गुरुजी हैं, मास्टर जी हैं, उन्होंने बताया था कि अगर हम गंदा पानी पीते हैं तो हम बीमार हो जाते हैं। सही बताया तुम्हें, हमें बहुत सी बीमारियां तो अशुद्ध पानी पीने से ही होती हैं, हमें शुद्ध पानी ही पीना चाहिए। तो दादाजी कहते हैं हाँ तुमको सही बताया तुम्हारे गुरुजी ने, क्योंकि बहुत सी बीमारियां ऐसी हैं जो अगर हम गंदा पानी पीते हैं तो उससे हो जाती हैं। तो हमें पानी शुद्ध पीना चाहिए, पानी को छान कर पीना चाहिए, उबाल कर पीना चाहिए। और अगर हम कुएं का पानी पी रहे हैं तो उसकी रोज़ाना सफाई होनी चाहिए। तो ऐसा पानी पीना चाहिए, उस कुएं का पानी पीना चाहिए जहाँ सफाई होती हो। बातें हो गई हो तो खाना लगा दूँ, सुषमा की आवाज़ आई। तो जो उनकी माँ है वो कहती है अगर आप लोगों की बातें हो गई हो तो मैं खाना लगा दूँ। अरे याद आया बच्चों, हमारा भोजन भी शुद्ध, ताज़ा और पौष्टिक होना चाहिए। खुली हुई चीज़ें जिन पर मक्खियाँ भिनभिनाती हो कभी नहीं खानी चाहिए। तो जो दादाजी हैं वो कहते हैं हाँ याद आया बच्चों, हमारा जो भोजन, जो खाना है, भोजन है वो भी साफ़ होना चाहिए, शुद्ध होना चाहिए, ताज़ा होना चाहिए, बासी खाना नहीं खाना चाहिए, हमारा खाना पौष्टिक होना चाहिए। और हमारा जो खाना है वो हमें खुली जगह पर नहीं, मतलब खुला हुआ नहीं रखना चाहिए, ऐसी जगह पर नहीं रखना चाहिए जहाँ मक्खियाँ हों। और हमारा जो खाना है खुला नहीं होना चाहिए, क्योंकि खुले खाने पर क्या होता है, मक्खियाँ आकर बैठ जाती हैं। तो ऐसा खाना तो हमें बिल्कुल नहीं खाना चाहिए। फल और सब्जियों का उपयोग हम कर रहे हों तो हमें उनको धो लेना चाहिए। और खुली चीज़ें और पहले से काट कर रखे फलों को खाने से हम क्या होता है, बीमार हो सकते हैं। तो हमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं खानी चाहिए जो खुली हुई हो, और पहले से कटे हुए जो फल वगैरह हैं वो भी नहीं खाने चाहिए। विद्यालय में मिलने वाली डीवर्मिंग की गोलियों से भी पेट की बीमारियां दूर रहती हैं। तो विद्यालय में जो दवाइयाँ मिलती हैं, गोलियाँ मिलती हैं डीवर्मिंग की, वो खाने से क्या होता है, पेट की बीमारियाँ दूर होती हैं। आयरन की गोलियों से स्वास्थ्य तरोताज़ा रहता है, तो आयरन की हमें गोलियाँ खानी चाहिए, दादाजी समझाते हैं। खाना लग जाता है तब तक उन्होंने यह भी बताया कि अच्छी तबीयत के लिए हमें कसरत भी करनी चाहिए। तो वो कहते हैं हमें Exercise भी करनी चाहिए, रोज़ाना खेल में हमें रुचि लेनी चाहिए, खेल भी खेलने चाहिए, मगर खेल वो हो जिनमें शारीरिक व्यायाम हो। तो हमें ऐसे खेल खेलने चाहिए जो एक जगह बैठकर ना खेलने वाले हों, जैसे कि खो खो है, कबड्डी है, फुटबॉल है, वॉलीबॉल है, टेबल टेनिस है, जिससे हमारा शारीरिक व्यायाम हो, ऐसे खेल खेलने चाहिए। तो मोबाइल में तो क्या होता है, हम एक जगह बैठ जाते हैं तो इससे हमारा जो शरीर है वो क्या होता है, एक्टिव नहीं होता। तो हमारी जो बॉडी है वो काम नहीं करती, बल्कि हम एक जगह बैठे बैठे सारे काम करते हैं। तो हमारा जो मोबाइल होता है उससे हम क्या होते हैं, आलसी बन जाते हैं। और ये जो खेल हैं, खो खो है, कबड्डी है, इसमें हम भागते भी हैं और एक दूसरे के पीछे भागते हैं। इससे क्या होता है, हमारा बहुत अधिक व्यायाम हो जाता है। तैराकी है, बहुत अच्छी Exercise है। तो ये सब चीज़ें हमें, ये सारे जो खेल हैं वो हमें खेलने चाहिए। इनको खेलने से हम भले चंगे हो सकते हैं, मतलब हमारा स्वास्थ्य है बहुत अच्छा रह सकता है। तभी दादी जी जो हैं वो भी टहलती टहलती वहाँ पर आ जाती हैं। तो जो दादी जी होती है वो भी टहलते टहलते वहाँ आ जाती हैं और बातें सुनकर कहने लगती हैं, कुछ मेरी भी सुन लो, खुश रहना अच्छे स्वास्थ्य की निशानी है। तो वो बताती है अगर हम खुश हैं इसका मतलब है हमारा स्वास्थ्य अच्छा है। ना चिढ़े, ना गुस्सा करें और ना ही चिंता करें। तो वो कहती है हमें चिढ़ना नहीं चाहिए, गुस्सा नहीं करनी चाहिए और हमें चिंता भी नहीं करनी चाहिए। हमें धैर्य दिखाना चाहिए। कोई भी काम है तो हमें जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, धैर्य से काम करना चाहिए, धैर्य से आ, कोई भी काम करना चाहिए, धैर्यपूर्वक और प्रसन्नित रहना चाहिए, प्रसन्नता हमको दिखानी चाहिए। कहा है ना, हंसो और हंसाओ, अच्छा स्वास्थ्य पाओ। तो हमें हंसना चाहिए और हंसाना चाहिए दूसरों को, इससे क्या होता है, हमारा स्वास्थ्य अच्छा रहता है। तो यहीं पर हमारा जो चैप्टर है वो ख़त्म हो गया। तो इस चैप्टर में बहुत काम की बातें बताई गई हैं कि हमें कैसा खाना खाना चाहिए, कौन से गेम खेलने चाहिए और हमें क्या-क्या करना चाहिए, रात को नहाना चाहिए या आ, खाना खाने के बाद हमें कुल्ला करना चाहिए, अपने दांतों को मांजना चाहिए और सोने से पहले दांत साफ़ करना चाहिए, अपना शरीर है वो साफ़ रखना चाहिए, गंदे नहीं रहना चाहिए। इसमें बहुत सारी काम की बातें बताई गई हैं। तो बच्चों आप इस चैप्टर को अच्छे से समझकर याद कर लीजिए और हमारे चैनल ASA Education को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। Thank you.